हाँ दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul channel में आपका स्वागत है। और जो आज का टॉपिक मैंने लिया है Mutation के ऊपर है। हालांकि मैं इसके ऊपर काफ़ी वीडियोस दे चुका हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल पे काफ़ी वीडियोस पड़ी हैं, लेकिन फिर भी लोगों के कई बार फ़ोन आते हैं कि वो गलती कर बैठे हैं, तो गलती करने का बहुत बड़ा उनको खमियाजा भुगतना पड़ता है। तो इसलिए जो भी हम real estate में कोई property खरीदते हैं उनके लिए यही, जो property खरीदते हैं हम agreement कर लेते हैं उसके साथ, उसके बाद रजिस्ट्री जिसको बोलते हैं, sale deed बोलते हैं, उसको भी रजिस्टर हो जाता है वो। उसके बाद एक में, में बहुत बड़ा पार्ट रहता है जिसको हम Mutation कहते हैं। Mutation का मतलब है कि रजिस्ट्री के बाद जो पिछले मालिक के नाम से ख़त्म होके आपके नाम पे property ने चढ़ना है, उसको हम Mutation कहते हैं। तो Mutation का मतलब है ट्रांसफ़र ऑफ ownership, इसको ट्रांसफ़र ऑफ ownership भी कहते हैं कि ownership की ट्रांसफ़र हो गई तो ही आपका जो सेल agreement है या sale deed है तभी उसका प्रोसेस पूरा होगा। यदि हम वो नहीं करवाएंगे तो जो property है पिछले मालिक के नाम पे खड़ी रहती है और उसमें हमारे बहुत ज़्यादा नुकसान कई पार्टियों में मैंने देखा है। मैंने बनूड़ की एग्जांपल भी दी है जो स्कूल के पास की, यहाँ मोहाली में लखनौर की एग्जांपल भी दी है कि 1981 की रजिस्ट्री हुई है लेकिन Mutation नहीं हुआ, दाखिल खारिज नहीं हुआ, तो वो उसकी पिछले मालिकों के नाम पे खड़ी रही और ये property दोबारा बिकी। तो जो 14 करोड़ की property है उसका 14 लाख रुपए में भी नहीं कोई बंदा लेने वाला नहीं है उसको। सो हमने इस बात का ध्यान रखना है, जब हम कोई property खरीदते हैं तो उसका Mutation या ट्रांसफ़र ऑफ ownership, या इसको इंतकाल भी कहते हैं हमारी लैंग्वेज में, या दाखिल खारिज कहते हैं, या नामांतरण भी कहते हैं, ये जरूर करवा लेना है। ये sale deed के बाद होना है। जब आप रजिस्ट्रेशन ऑफ sale deed आपकी हो जाती है, रजिस्ट्री हो जाती है, तो उसके बाद ये पांचों शब्द जो हैं एक ही चीज़ है, तो ये आपने करवा लेना है, एक ही चीज़ है। आपने ध्यान रखना है कि आपका Mutation हो गया या नहीं, आपका दाखिल खारिज, आपका जो इंतकाल है, आपका नामांतरण है, ट्रांसफ़र ऑफ ownership है, हो गई है नहीं, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका नुकसान बहुत भारी हो सकता है, क्योंकि आपके पैसा चला जाता है, पैसा जाने के बाद भी property आपके नाम ट्रांसफ़र नहीं होती, तो मतलब ये फिर आपके लिए बहुत कॉम्प्लिकेसी वाला सब्जेक्ट बन जाता है। सो इसलिए आपने ध्यान रखना है, जिस दिन भी आपकी रजिस्ट्री हो उसी दिन पटवारी के पास या तलाड़ी जो महाराष्ट्र में कहते हैं, तलाड़ी के पास जाके कागज़ दे के उसको Mutation के लिए रिक्वेस्ट कर देनी है और आपका इंतकाल जो है दर्ज करवा के उसके बाद मंजूर जरूर करवा लेना है। यदि आपका दाखिल कार दाखिल हो गया और उसके बाद मंजूर हो गया तो समझो आपकी डील कंप्लीट है, नहीं तो आपकी डील अधूरी रहती है। तो हमने इस बात का ध्यान रखना है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत लाभदायक साबित होने वाली है। इसको जितने भी अपने दोस्तों के साथ हो सके शेयर कर लो ताकि किसी भी दोस्त का नुकसान ना हो। Thank you very much. बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ।